जैसे कि आज हम आपको बताने वाले हैं, जैसे कि अगर आप अस्पताल या क्लिनिक में काम सीख रहे हैं तो इन सारे इंजेक्शनों के बारे में जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। कौन सा Injection कहाँ किस प्रकार की समस्या में डॉक्टर के द्वारा लगाया जाता है, इस Injection को डोज क्या होता है, ये Injection एक दिन में कितनी बार लगाना चाहिए, ये Injection क्या दिक्कत क्या परेशानी रहती है तब मरीज को लगाया जाता है, इसके बारे में आज हम आपको हिंदी में सारा जानकारी बताएंगे।
जैसे कि
इसमें हमारा पहला Injection है लिडोकेन। लिडोकेन Injection एक प्रकार से लोकल एनेस्थेटिक होता है। ये Injection पर्टिकुलर एरिया पे लगाया जाता है, जैसे कि अगर कहीं पर हमारे शरीर में चोट लग गया है, वहाँ पर टाँके लगाना होता है, तब डॉक्टर के द्वारा लोकल एनेस्थेटिक Injection का उपयोग किया जाता है। या कोई फोड़ा फुंसी है उसका हमें छोटा मोटा ऑपरेशन करना होता है, तब डॉक्टर के द्वारा ये Injection लगाया जाता है। इस Injection से हम कह सकते हैं पर्टिकुलर एरिया पर ये Injection लगाया जाता है, जिससे अगर उससे जो दर्द की समस्या रहता है वो दर्द नहीं होता है। फिर डॉक्टर के द्वारा फोड़ा फुंसी या टाँके लगाते हैं। और जैसे कि इस Injection का उपयोग दांत वाले डॉक्टर करते हैं, जैसे कि अगर किसी का दांत उखाड़ना होता है या फिर दांत लगाना होता है या दांतों से संबंधित किसी भी प्रकार की समस्या रहती है, तब डॉक्टर के द्वारा ये Injection लगाया जाता है, जिससे उसको दर्द महसूस नहीं होता है।
जिस
बॉडी के किसी भी पार्ट में ये Injection लगाया जाता है, जहां पर हम कह सकते हैं टाँका लगाना होता है या फिर छोटा मोटा ऑपरेशन करना होता है, तो उस समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये Injection लगाया जाता है, जिससे उस पर्टिकुलर एरिया को ये शून्य कर देता है, जिससे मरीज को या पेशेंट को हम कह सकते हैं दर्द फील नहीं होता। जैसे कि अगला Injection है हमारा डेरीफाइलिन। डेरीफाइलिन Injection कहाँ किस प्रकार की समस्या में डॉक्टर के द्वारा मरीज को लगाया जाता है, चलिए जान लेते हैं। जैसे कि डेरीफाइलिन Injection अस्थमा से संबंधित किसी भी प्रकार की समस्या, यानी कि अस्थमा से रिलेटेड किसी भी प्रकार का बीमारी रहता है, तब डॉक्टर के द्वारा ये Injection मरीज को लगाया जाता है अस्थमा की कंडीशन में। और जैसे कि सीओपीडी की कंडीशन में डॉक्टर के द्वारा ये Injection मरीज को लगाया जाता है। जैसे कि इसमें हमारा अगला Injection है Phenergan injection. Phenergan injection doctor के द्वारा मरीज को कब लगाया जाता है, मरीज को क्या दिक्कत क्या परेशानी रहती है, चलिए जान लेते हैं। फेनरगान Injection का उपयोग यानी यूज़ क्या क्या होता है। जैसे कि नोजिया की समस्या में इस Injection का उपयोग किया जाता है। अगर किसी को वोमिटिंग की समस्या रहती है तब डॉक्टर के द्वारा ये Injection उपयोग किया जाता है। और जैसे कि मॉर्निंग सिकनेस की प्रॉब्लम रहता है तब डॉक्टर के द्वारा ये Injection मरीज को लगाया जाता है। इनसोमनिया की कंडीशन में डॉक्टर के द्वारा ये Injection मरीज को लगाया जाता है। इसके अलावा और भी दिक्कत और भी परेशानियों में डॉक्टर के द्वारा फेनेरगान Injection मरीज को लगाया जाता है। जैसे कि अगला Injection है हमारा लीवोथायरॉक्सिन। जान लेते हैं लीवोथायरॉक्सिन Injection कहाँ किस प्रकार की समस्या में डॉक्टर के द्वारा मरीज को लगाया जाता है। लीवोथायरॉक्सिन Injection का यूज़ क्या क्या होता है, चलिए जान लेते हैं। सीवियर हाइपोथायरॉयडिज्म की समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये Injection यूज किया जाता है, या थायराइड कैंसर की समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये Injection उपयोग किया जाता है। जब थायरॉक्सिन का लेवल हमारे शरीर में लो हो जाता है तब डॉक्टर के द्वारा ये Injection मरीज को लगाया जाता है। अगला Injection है कीटोलेक Injection. जान लेते हैं कीटोलेक Injection का उपयोग डॉक्टर के द्वारा कहाँ किस प्रकार की समस्या में लगाया जाता है, मरीज को क्या दिक्कत क्या परेशानी रहती है। जैसे कि पेन किलर के रूप में यह Injection मरीज को लगाया जाता है। जैसे किसी के दांत में बहुत ज़्यादा दर्द की समस्या रहती है तब डॉक्टर के द्वारा यह Injection लगाया जाता है, क्योंकि यह Injection एक पेन किलर Injection होता है। या फिर बॉडी में किसी प्रकार का दर्द रहता है, यानी शरीर में किसी प्रकार का दर्द रहता है, तब डॉक्टर के द्वारा केटोलेक Injection लगाया जाता है, या फिर किसी के आँख में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो जाता है, तब डॉक्टर के द्वारा ये Injection लगाया जाता है। ये Injection और भी दिक्कत और भी परेशानियों में डॉक्टर के द्वारा मरीज को लगाया जाता है, क्योंकि ये Injection एक तरह से पेन किलर होता है। जैसे कि अगला Injection है हमारा मेडाजोलम। मेडाजोलम Injection एक प्रकार से स्लीपिंग प्रोड्यूस करता है, जैसे कि किसी को चिंता है या एनग्जाइटी की प्रॉब्लम है, वो सोचता रहता है, वो उसका दिमाग प्रॉपर रूप से वर्क नहीं करता है, हमेशा घबराहट सा रहता है, तब डॉक्टर के द्वारा मेडाजोलाम Injection मरीज को लगाया जाता है। किसी को हमेशा टेंशन बना रहता है और वो कुछ ना कुछ सोचता रहता है, उसे नींद नहीं आता है प्रॉपर, तब डॉक्टर के द्वारा इस समस्या में मेडाजोलम Injection मरीज को लगाया जाता है। और भी दिक्कत और भी परेशानियों में डॉक्टर के द्वारा मेडाजोलम Injection मरीज को लगाया जाता है। जैसे कि अगला Injection है हमारा एजासिटिडीन Injection. जान लेते हैं एजासिटिडीन Injection कहाँ किस प्रकार की समस्या में डॉक्टर के द्वारा मरीज को लगाया जाता है। एजासिटिडीन Injection का यूज क्या क्या होता है, चलिए जान लेते हैं। जैसे कि ब्लड डिसऑर्डर की समस्या में डॉक्टर के द्वारा एजासिटिडीन Injection मरीज को लगाया जाता है, और जैसे कि वर्ण कैंसर की समस्या में डॉक्टर के द्वारा एजासिटिडीन Injection लगाया जाता है, और जैसे कि ब्लड कैंसर की समस्या में डॉक्टर के द्वारा एजासिटिडीन Injection मरीज को लगाया जाता है, और जैसे कि बोन इन्फेक्शन यानी हड्डियों हड्डियों के कैंसर में डॉक्टर के द्वारा एजासिटिडीन Injection लगाया जाता है। और भी दिक्कत और भी परेशानियों में डॉक्टर के द्वारा और भी बीमारियों की समस्याओं में डॉक्टर के द्वारा एजासिटिडीन Injection मरीज को लगाया जाता है। अगला Injection है हमारा प्लेसेंट्रेक्स Injection. जैसे कि किसी के ओवरी में जब सूजन की समस्या आ जाता है, ओवरी में जब सूजन की समस्या आ जाता है, तब डॉक्टर के द्वारा प्लेसेंट्रेक्स Injection लगाया जाता है। और भी बहुत सारी दिक्कत बहुत सारी परेशानियों में डॉक्टर के द्वारा प्लेसेंट्रेक्स Injection लगाया जाता है। जैसे कि इसमें अगला Injection है हमारा ट्रामाडोल Injection. ट्रामाडोल Injection कहाँ किस प्रकार की समस्या में डॉक्टर के द्वारा मरीज को लगाया जाता है, चलिए जान लेते हैं। जैसे कि कि self moderate to severe pain, यानी अगर किसी के शरीर में कहीं पर किसी भी प्रकार का दर्द हो रहा, चाहे पथरी का दर्द हो, चाहे गिरे परे का चोट हो, चाहे लट्ठी डंडे का चोट हो, तो उस समस्या में ये Injection लगाया जाता है। और जैसे कि रूमेटाइटिक्स अर्थराइटिस के संबंध में, यानी गांठों से संबंधित किसी भी प्रकार का अगर दर्द हो रहा है, तब डॉक्टर के द्वारा ये Injection लगाया जाता है। यानी हड्डियों में किसी प्रकार का दर्द हो रहा है, है तब भी डॉक्टर के द्वारा ये Injection मरीज को लगाया जाता है। ऑस्टियोआर्थराइटिस की समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये Injection लगाया जाता है। यानी आपके शरीर में कहीं पर किसी भी प्रकार का अगर चोट हो या दर्द हो रहा हो तो उस दर्द को ठीक करने के लिए डॉक्टर के द्वारा ट्रामाडोल Injection लगाया जाता है। ट्रामाडोल Injection काफ़ी अच्छा Injection होता है। ये Injection आपके शरीर में कहीं पर किसी भी प्रकार का दर्द की समस्या हो तो ये ठीक कर देता है। जैसे कि अगला Injection है हमारा टेजी साइक्लिन Injection. जान लेते हैं टेजी साइक्लिन Injection कहाँ किस प्रकार की समस्या में डॉक्टर के द्वारा मरीज को लगाया जाता है।
जैसे कि निमोनिया की कंडीशन में जब किसी को निमोनिया रहता है या लंग्स से संबंधित किसी भी प्रकार की समस्या रहती है या लंग्स में किसी प्रकार का इन्फेक्शन रहता है, तब डॉक्टर के द्वारा टीजीसाइक्लिन Injection मरीज को लगाया जाता है। और जैसे कि स्किन इन्फेक्शन, यानी अगर किसी के स्किन पर किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन हो जाता है या कीड़ा मकोड़ा काट लेता है, तब त्वचा पर किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो जाता है या किसी को ऐसे कारणवश अगर किसी प्रकार से त्वचा पर इन्फेक्शन हो जाता है, तब डॉक्टर के द्वारा टेजीसाइक्लिन Injection मरीज को लगाया जाता है। और जैसे कि एब्डोमिनल इन्फेक्शन, यानी अगर किसी के पेट में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो जाता है या आंतों में किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो जाता है, यानी एब्डो एब्डोमिनल रीजन में कहीं पर किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो जाता है, तब डॉक्टर के द्वारा टेजीसाइक्लिन Injection मरीज को लगाया जाता है। और भी दिक्कत और भी परेशानी में डॉक्टर के द्वारा टेजीसाइक्लिन Injection मरीज को लगाया जाता है। जैसे कि अगला Injection है हमारा ऑक्सीटॉक्सिन Injection. ऑक्सीटॉक्सिन Injection कहाँ किस प्रकार की समस्या में डॉक्टर के द्वारा लगाया जाता है, मरीज को क्या दिक्कत क्या परेशानी रहती है, तब डॉक्टर के द्वारा ऑक्सीटॉक्सिन Injection लगाया जाता है। चलिए जान लेते हैं। जैसे कि आफ्टर बर्थ के बाद, यानी डिलीवरी के बाद में जो ब्लीडिंग चालू रहता है, तो उस समस्या में उस ब्लीडिंग ब्लीडिंग को नियंत्रित करने के लिए, यानी ब्लीडिंग ना हो तो उसे ठीक करने के लिए डॉक्टर के द्वारा ऑक्सीटॉक्सिन Injection लग, लगाया जाता है। लेबर पेन की समस्या में डॉक्टर के द्वारा ऑक्सीटॉक्सिन Injection लगाया जाता है। और जैसे कि को निकलने में भी ये Injection काफ़ी ज़्यादा मदद करता है। जैसे कि इसमें हमारा अगला Injection है फेनिटोइन Injection. फेनिटोइन Injection मरीज को तब लगाया जाता है जैसे कि जब किसी को दौरे आ रहा हो, चाहे मिर्गी का दौरा आ रहा हो या और किसी कारणवश अगर उसको दौरे का प्रॉब्लम हो या दौरे आ रहा होता है, तब डॉक्टर के द्वारा इस Injection का उपयोग किया जाता है। फेनिटोइन Injection दौरे की प्रॉब्लम में यूज़ किया जाता है डॉक्टर के द्वारा। इसके अलावा अगर आपको कोई दिक्कत कोई परेशानी है तो आप अपने नज़दीकी डॉक्टर या फार्मासिस्ट से संपर्क करके दवा लें। कोई भी Injection कोई भी दवा आप अपनी मर्जी से ना लें।